जय हिंद साथियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Mukesh Mahendra education पर। सभी को राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज हम पढ़ने वाले हैं ज्योग्राफी के अंदर हमारा मानव भूगोल का जो मूल सिद्धांत बुक चल रही थी, उस बुक का अंतिम चैप्टर है दोस्तों, चैप्टर नंबर दस, जिसका नाम है मानव बस्ती। प्यारे मित्रों, सभी एक बार क्लास को लाइक करें, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करें, और हाँ, इससे पहले जो प्रमुख चैप्टर थे आपके सामने आठवां और नौवां, परिवहन संचार बिल्कुल ईजी चैप्टर था, अगर आप नोट्स पढ़ेंगे तो ये आपको समझ में आ जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार समझाने वाली बात ही नहीं है, सब कुछ नोट्स के अंदर समझ में आ जाएगा। दो चैप्टर है ये, बाकी ये मैं करवा रहा हूँ, ठीक है। तो ये अंतिम चैप्टर रहने वाला है मानव बस्ती। आप सभी को जो है चैप्टर क्रम से प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएंगे, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाके आप देखें एक से लेकर के दस तक पूरे मानव भूगोल के जो मूल सिद्धांत बुक है इसके आपको क्रम से मिल जाएंगे। और दोस्तों मैं फिर कहना चाहूंगा आप सभी को, अगर आप मेरिट में आना चाहते हैं, अच्छे नंबर लाना चाहते हैं, तो प्यारे मित्रों नोट्स तो आपको पढ़ने ही पड़ेंगे। नोट्स पढ़ो और यहाँ से समझो, ठीक है। चलो तो देखो अब नोट्स के लिए क्या है, नोट्स के लिए प्यारे मित्रों नोट्स कहाँ मिलेंगे, नोट्स आपको व्हाट्सएप पर मिलेंगे। ये मेरे व्हाट्सएप नंबर है eight nine double five double six one three zero one, ठीक है। किसी ऐप पर मत जाओ, यूट्यूब पर निःशुल्क आपको मैं तैयारी करवा रहा हूँ, ठीक है, निःशुल्क। और सिर्फ नोट्स की प्राइस है साठ रुपए के अंदर। अब ये कोई प्राइस नहीं है प्यारे मित्रों, इसको हम प्राइस नहीं कह सकते हैं। साठ रुपए के अंदर ये तो आपके कुरकुरों के पैसे हैं, ठीक है। तीस तीस रुपए के अंदर आपको मिल जाएगी दोस्तों दोनों बुक, यानी कंप्लीट मिलेंगे उसके चैप्टर वाइज नोट्स आपको। मानव भूगोल के मूल सिद्धांत और भारत लोग और अर्थव्यवस्था, साठ रुपए के अंदर भूगोल आपको कंप्लीट मिल जाएगी। चाहिए जिसको व्हाट्सएप पर मैसेज कर देना, नोट्स को पढ़ते रहे, मेरी क्लासों को अटेंड करते रहे, लाइव क्लास को भी अटेंड करते रहे, ठीक है। चलो तो देखो मानो ये नंबर नोट कर लेना, नंबर पर मैसेज आप कर देना, ठीक है। हाँ, बहुत सारे ये कहते हैं कि भाई मिलेंगे कैसे आखिर नोट्स, ये जो नोट्स है वो कहाँ मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, ये आपको व्हाट्सएप पर ही मिलेंगे पीडीएफ के रूप में, ई बुक के रूप में, ई बुक के रूप में मिलेंगे, पीडीएफ के रूप में, ठीक है। तो आप जो है ना, आप शेयर ई मित्रा पर जाके प्रिंट आउट निकलवा सकते हो, बाकी आप मोबाइल में भी आसानी पढ़ सकते हो, ठीक है। और चलो स्टार्ट करते हैं प्यारे मित्रों, बिना आपका टाइम गवाए। चैप्टर का नाम क्या है, मानव बस्ती। इजी चैप्टर है मानव बस्ती, मतलब मानव बस्ती इस चैप्टर में हम यही पढ़ने वाले हैं आखिर मानव बस्ती क्या है और मानव बस्ती के प्रकार कौन कौन से हैं, संत बस्ती, प्रकीर्ण बस्ती, ठीक है। हम देखने वाले हैं दोस्तों प्रमुख रैखिक प्रतिरूप किस प्रकार से हैं। यहाँ से ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनेगा, आपके कोई आकृति दे दी जाएगी कि सड़कों और नदियों के सहारे कौन सी बस्ती होती है, ऐसे प्रश्न पूछेगा। कोई बात नहीं दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं, आपके नंबर नहीं कटने वाले हैं। आप इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें। चैप्टर का नाम है मानव बस्ती। मानव बस्ती, मानव जहाँ निवास करता वही मानव बस्ती है। तो हम ऐसे कह सकते हैं एक ऐसा स्थान या एक ऐसा समुदाय जहां मनुष्य जो है वो निवास करता है, मानव जो है वो निवास करता है, ऐसी बस्ती को हम मानव बस्ती कहा जाता है। ऐसी बस्ती, ठीक है, जहां मनुष्य निवास करता हो। तो परिभाषा आखिर हम किस प्रकार दे कि हमारे पूरे नंबर मिल जाए। देखो परिभाषा आपको इस प्रकार से लिखनी है मानव बस्ती की, यानी क्या लिखना है कि एक स्थान, एक स्थान या एक समुदाय जो साधारण रूप से, साधारण रूप से और वह भी स्थायी रूप से, स्थायी रूप से बसा हुआ हो, ठीक है, बसा हुआ हो तथा हुआ हो तथा वहां मनुष्य का निवास हो, निवास हो, उसे मानव बस्ती कहते हैं। बस ये परिभाषा याद कर लेना कि एक स्थान जो साधारण रूप से स्थायी रूप से बसा हुआ हो तथा वहां पर तथा वहां पर मनुष्य का निवास हो, उसे मानव बस्ती कहते हैं। ठीक है, अब देखते हैं बस्तियों के प्रकार व प्रतिरूप। जैसे आकृति के आधार पर बस्तियों के रूप से दो प्रकार, एक तो होती है सेंध बस्ती, एक होते हैं प्रकीर्ण बस्ती। ठीक है, आकृतियों के आधार पर जब बात करें तो बस्तियों के कितने प्रकार हैं? बस्तियों के दो प्रकार, एक सेंध बस्ती, एक प्रकीर्ण बस्ती। एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि सेंध बस्ती किसे कहते हैं, प्रकीर्ण बस्ती किसे कहते हैं। सेंध बस्ती प्रकीर्ण बस्ती में अंतर बताओ, सेंध बस्ती समझाइएगा। देखो अभी बात करते हैं तो ये है आपके सामने सबसे पहले सहंत बस्ती। कौन सी बस्ती है? सहंत बस्ती। तो सहंत बस्ती की यहाँ पर मैंने परिभाषा लिख रखी है, बाकी डायग्राम के द्वारा भी मैं आपको समझाऊंगा। सहंत बस्ती यानी ऐसी बस्ती जहां एक दूसरे के मकान काफी नजदीक नजदीक तथा नदी, ठीक है, यहाँ पर शब्दों में थोड़ा ध्यान रखना, छोटी की बड़ी की मात्रा लगी, नदी, ठीक है, नदी घाटियों के सारे उपजाऊ मैदानों में होती हैं वहाँ या होते हैं या लोग मिलकर रहते हैं। कहने का मतलब सेंध बस्ती किसे कहते हैं? सेंध बस्ती में जो है लोग, सेंध का मतलब साथ साथ, ऐसी बस्ती जिसमें लोग जो है मिलजुल कर रहते हैं, साथ साथ रहते हैं, उनके घर नजदीक नजदीक होते हैं, ऐसी बस्ती को हम सेंध बस्ती कहते हैं। ठीक है, तो ये जो है ये कहाँ देखने को मिलती है? तो ये नदी घाटियों, ठीक है, नजदीक नजदीक तथा नदी घाटियों के सारे उपजाऊ मैदानों में होती हैं। ठीक है, इसमें जो है वो सभी लोग मिलकर रहते हैं, ये होती है हमारी सेंध बस्ती। जैसे उदाहरण के तौर पर नदी घाटी की बात हो रही है यहाँ पर, ये आप देखिएगा सेंध बस्ती आपके सामने। ठीक है, अब सेंध बस्ती को आप देख रहे हैं प्यारे मित्रों, ये जो सेंध बस्ती है इसमें आप देखो, इसमें जो है घर बिल्कुल पास पास में है। ये देखिएगा घर जो है ना, घर ये बिल्कुल पास पास में आपको नजर आ रहा है। देखो एक ये घर रहा, ये रहा, सब जो घर है वो एक दूसरे से नजदीक नजदीक है, पास पास में है, और इनके चारों ओर नदी हो सकती है। ठीक है, नदी है प्रमुख, अभी यहाँ पर बात है ना भाई नदी घाटियों के सारे, देखो कि नदी घाटियों के सारे उपजाऊ मैदानों में होती है। ठीक है, तो समझ के कहने का मतलब सेंध बस्ती जिसमें घर जो है बिल्कुल पास पास में होते हैं, नजदीक नजदीक होते हैं, ठीक है, और सभी लोग मिलकर रहते हैं, तो वो होती है आपके सहंत बस्ती। इसी का अपोजिट है कि प्रकीर्ण बस्ती। प्रकीर्ण का मतलब क्या होता है? फैलाव। क्या होता है? फैलाव। ऐसी बस्ती जो दूर दूर एकांत में पाई जाती है, दूर दूर जंगलों में पाई जाती है, ऐसी बस्ती को कहते हैं प्रकीर्ण बस्ती। देखो ये आपके सामने उदाहरण प्रकीर्ण बस्ती, ऐसी बस्ती जिसमें मकान जो है बहुत दूर दूर होते हैं तथा लोग दूर दूर रहते हैं, ऐसी बस्ती को कहते हैं प्रकीर्ण बस्ती। जैसे डायग्राम के द्वारा हम समझाते हैं, जैसे अभी आपके सामने ये सेंध बस्ती थी और ये है आपके सामने प्रकीर्ण बस्ती।
देखिएगा प्रकीर्ण बस्ती में, प्रकीर्ण बस्ती में आपको क्या नजर आ रहा है? देखो ये प्रमुख आपके सामने देखो हिमालय है, इधर देखो ये पर्वत है, बड़े बड़े पर्वत हैं। एक पर्वत पर ये मकान बना हुआ है, वापस देखो तो एक यहाँ बना हुआ है दूर दूर, एक वापस देखे तो इधर बने हुए देखो ये ये बने हुए हैं, मतलब दूर दूर एकांत में, ठीक है, एक एक किलोमीटर दो दो किलोमीटर दूर मकान बने, दूर दूर हैं, ठीक है। तो ऐसी बस्ती को हम क्या कह सकते हैं? ऐसी बस्ती को हम कह सकते हैं प्रकीर्ण बस्ती। कैसी बस्ती कह सकते हैं? प्रकीर्ण बस्ती। तो समझ गए कहने का मतलब, प्रकीर्ण का मतलब क्या होता है? प्रकीर्ण का मतलब होता है फैलाव, मतलब दूर दूर जंगल में जो बस्ती रहती है, निवास करती है, वो है आपके प्रकीर्ण बस्ती। तो समझ गए आकृति के आधार पर बस्ती के कितने प्रकार है? दो प्रकार है, एक संत बस्ती, दूसरा प्रकीर्ण बस्ती। संत बस्ती में क्या होता है? सहन, सहन मतलब साथ साथ, ऐसी बस्ती जिसमें साथ साथ लोग जो है नजदीक नजदीक रहते हैं, नजदीक नजदीक जो है वो, ठीक है, निवास करते हैं, ऐसी बस्ती को संत बस्ती। प्रकीर्ण का मतलब ऐसी बस्ती जो दूर दूर जंगलों में रहती है, फैला फैली हुई है, ठीक है, एकांत में, वो होती है आपके प्रकीर्ण बस्ती। समझ गया? अब ये परिभाषा थोड़ा नोट कर लेना आप सभी इसको अच्छे से, ठीक है। ये आपके सामने एक तो प्रकीर्ण बस्ती हो गई, एक संत बस्ती हो गई। चलो तो फिर हम आगे बात करते हैं, आगे आपके सामने आती है जो प्रमुख अगली, ये देखो ग्रामीण बस्ती। कौन सी बस्ती है? ग्रामीण बस्ती। अब हम बात करने वाले हैं ग्रामीण बस्ती। तो देखो ग्रामीण बस्ती, ग्रामीण बस्ती ऐसी बस्ती जो लोग, ऐसी बस्ती में लोग प्राथमिक गतिविधियों में लगे रहते हैं। अब आपको पता होगा चैप्टर नंबर पांच मैंने पढ़ा था प्राथमिक गतिविधियां। प्राथमिक गतिविधियों के अंदर क्या क्या आ रहे थे दोस्तों? जैसे कृषि करना है, पशुपालन करना है, आखेट करना, आखेट मतलब शिकार करना है, ठीक है, भोजन संग्रह, ठीक है, ये हमने देखा था, खनन कार्य, ये सब जो है प्राथमिक गतिविधियों में गतिविधियों में आते हैं। तो प्यारे मित्रों जो ग्रामीण बस्ती है वो प्राथमिक गतिवि-, प्राथमिक, प्राथमिक गतिविधियों में लगे रहते हैं। ऐसे लोग जो है प्राथमिक गतिविधियों पर आधारित होते हैं, ठीक है, जैसे कृषि हो गया, पशुपालन हो गया, मछली पकड़ना है आदि, ये सब प्राथमिक गतिविधियों में शामिल है, ठीक है। तो इस बस्ती में बस्तियों का आकार बिल्कुल छोटा होता है। जो ग्रामीण बस्ती होती है ये बिल्कुल छोटी बस्ती होती है, आकार बिल्कुल छोटा होता है। ग्रामीण बस्तियों को प्रभावित करने वाले कारक, आखिर जो है ग्रामीण बस्तियों में जो लोग वो कहाँ निवास करना पसंद करेंगे? जहाँ जल, ठीक है, जल हो, जल है तो जीवन है, जल होना चाहिए, भूमि भी उबड़ खाबड़ नहीं होनी चाहिए, समतल होनी चाहिए, ठीक है, भूमि हो गई, उच्च भूमि क्षेत्र हो गए, और गृह निर्माण सामग्री। जैसे बात करते हैं प्यारे मित्रों आपके सामने ग्रामीण बस्ती में हम देखते हैं, ये देखो डायग्राम है एक बार, ये आपके सामने डायग्राम है, जैसे जल के निकट बस्ती। अब जल होगा तो प्यारे मित्रों आपको पता है जल ही जीवन है, ठीक है, जल ही जीवन है। तो ये एक तरीके से आप देखें कि भाई ग्रामीण बस्ती को प्रभावित करता है ये एक प्रमुख जल। तो देखो यहाँ पर आप देखेंगे तो देखो ये लोग रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर ये बस्ती है, और बीच में ये देखो तो ये देखो ये आपको नजर आ रहा है दोस्तों, ये क्या है, झील है, जल है, ये जल, इस जल के निकट है यहाँ पर बस्ती। जैसे ये जल है, ये जल है, और यहाँ पर ये बस्ती देखो जल के निकट बस्ती है, ठीक है, ये देखो जल ही जल है और इसके नजदीक नजदीक, समझ गए। तो ये इसी, ये भी महत्वपूर्ण कार्य है कि भाई जल जो है वो ग्रामीण बस्ती को प्रभावित करता है। जल हो गया, भूमि है, उच्च भूमि क्षेत्र है, गृह निर्माण सामग्री। अब हम देखते हैं जल, ये देखो आगे, ये है आपके सामने जल।
ज्यादातर ग्रामीण बस्तियां जल के स्रोतों के नजदीक स्थित होती हैं, जैसे प्रमुख आपके सामने नदियां हो गई, प्रमुख झीलें हो गई, तालाब हो गए, ठीक है। उसी प्रकार दूसरा है जहां की भूमि, जहां की भूमि कृषि कार्य के लिए बेहतर होती है, जहां भूमि उपजाऊ होती है, ठीक है, ज्यादातर ग्रामीण बस्तियां वही स्थापित होती हैं, ठीक है, जहां पर जो है भूमि कृषि, कृषि के लिए जो है, कृषि के लिए, कृषि, कृषि कार्य के लिए बेहतर होती है, वहां लोग निवास करते हैं, ठीक है। तीसरा है कृषि, उच्च भूमि क्षेत्र, मतलब मनुष्य अपने आवास के लिए उच्च क्षेत्र इसलिए चुनता है क्योंकि उच्च क्षेत्रों में बाढ़ से होने वाले हानि से बचा जा सके, ठीक है। प्रमुख आगे है गृह निर्माण सामग्री। मानव बस्तियों के निवास के लिए गृह निर्माण सामग्री जो है बहुत जरूरी है, क्योंकि बस्तियां वही निवास करती हैं जहां लकड़ी, पत्थर आदि सामान आसानी से मिल जाते हैं। तो ये प्रमुख गृह निर्माण सामग्री में प्रमुख घर में जो सामग्री चाहिए, ठीक है, दैनिक जीवन में जो उपयोग में लेते हैं वो यहाँ पर आसानी से मिल जाए, ठीक है। इनके निकट जो है ग्रामीण बस्ती, यानी ये सब जो कारक है ये ग्रामीण बस्तियों को प्रभावित करते हैं, तो ये याद रखें। इसके अलावा देखो ग्रामीण बस्तियों के प्रतिरूप में सबसे पहले आपके सामने दे रखा है रैखिक प्रतिरूप। अब देखो ये रैखिक प्रतिरूप में क्या है, रैखिक का मतलब एक ही रेखा में, ठीक है, रेखा में, रैखिक प्रतिरूप रेखा में। इस प्रकार की बस्तियां जैसे सड़क हो गई, रेल लाइनों, नदियों, नहरों, घाटी के किनारे स्थित होती है। ये आपके सामने देखेगा प्रमुख, जैसे ये चित्र आपको नजर आ रहा होगा, डायग्राम ये नजर आ रहा होगा, एक बार देखो मैं इसको बड़ा कर देता हूँ, ये आपको नजर आ रहा होगा। देखो इसमें, इसमें आप देखो तो इसमें क्या हो रहा है, देखो इसमें कुछ नहीं हो रहा है, इसमें सिर्फ देखेंगे तो एक तरफ ये सड़क जा रही है, ये सड़क है, ये सड़क है, और ये है प्रमुख रेल लाइन, ठीक है, और ये सड़क जा रही है, तो इसमें देखो आप सड़क के नज़दीक नज़दीक ये मकान ही मकान बने हुए हैं, देखो ये बड़े बड़े, ठीक है, यहाँ पर देखो ये बिल्डिंगें बनी हुई है, मकान स्थित है, ठीक है, दूर दूर ये सड़क के नज़दीक नज़दीक, इधर भी, इधर भी है, इधर भी है देखो, और ये बीच में सड़क है, इधर ये रेल लाइन जा रही है तो रेल लाइन के इधर इधर, ठीक है, पास पास होंगे मकान। तो ऐसी बस्ती यानी रैखिक प्रतिरूप में आपको ये ध्यान रखना है कि एक सीधी रेखा में जो है वहाँ पर बस्ती रहती है, प्रमुख लोग निवास करते हैं, तो ये होती है अपनी रैखिक प्रतिरूप में, तो ये ध्यान रखें आप सभी। इसके अलावा हाँ इसको मिटाना पड़ेगा, दो मिनट को, हाँ तो ये ध्यान रखें कि इस प्रकार की बस्तियां सड़कों, रेल लाइनों, नदियों, नहरों तथा घाटी के किनारे स्थित होती है। ये आपके समझ में आ गया होगा इस आसानी से, ठीक है, इजीली समझ में आ गया होगा मेरे हिसाब से। अब देखते हैं प्रमुख आपके सामने एक इसी में उदाहरण दे रखा है रैखिक प्रतिरूप में, जैसे ये बस्ती, अब इसमें क्या हो रहा है देखो, इसमें ऐसे हो रहा है, ये देखिएगा ये सड़क जा रही है, इधर रेल, रेल लाइन है और इसके किनारे किनारे देखो लोग बसे हुए हैं, ठीक है। तो ये होती है रैखिक प्रतिरूप। एक सीधी रेखा में, सीधी रेखा में जो है प्रमुख सड़कें हो गई, नदी, सड़कें हो गई, रेल लाइनें हो गई, उनके नज़दीक लोग बस जाते हैं, तो ये होती है रैखिक प्रतिरूप एक सीधी रेखा के अंदर, ठीक है। चलो तो इसको आप स्क्रीनशॉट ले लो एक बार फटाफट सभी, और फिर हम आगे देखते हैं। आपके सामने आयताकार प्रतिरूप, कौन सा प्रतिरूप है आपके सामने? आयताकार प्रतिरूप। अब इसको देखते हैं आयताकार प्रतिरूप को, ठीक है, आयताकार प्रतिरूप ऐसा प्रतिरूप जो समतल क्षेत्रों अथवा चौड़ी अंतरा पर्वत घाटियों में पाया जाता है। इसमें सड़क है, सड़कें जो है वो आयताकार होती हैं तथा समकोण पर काटती है। अभी हम देखने वाले हैं आयताकार प्रतिरूप का प्रमुख चित्र। इसमें क्या होता है दोस्तों, इस प्रकार आयत जैसे, इस प्रकार से जो है यानी बस्ती जो है वो आयत के आकार की एक तरीके से संरचना बनाती है, ठीक है। दूसरा प्रमुख है, ये प्रश्न पूछा गया है ताराकार प्रतिरूप का कि जहां कई मार्ग आकर एक स्थान पर मिलते हैं तो ऐसी किस बस्ती का निर्माण होता है, तो वो ताराकार बस्ती, ठीक है। उनके सहारे मकान बन जाते हैं तो वो ताराकार बस्तियां विकसित होती है। तो याद रखिए आयताकार प्रतिरूप और ताराकार बस्ती। अभी हम जैसे उदाहरण से समझते हैं, ये आपके सामने। अब आयताकार प्रतिरूप में देखो ये वृत्ताकार है, ये वृत्ताकार, ठीक है। आयताकार में ध्यान रखिए दोस्तों, आयताकार में क्या होता है, इस प्रकार से, इस प्रकार से संरचना बनती है। मतलब सड़कें जा रही है तो ये जा रही है, इधर भी जा रही है, ठीक है, इधर भी जा रही है और इधर ऊपर नीचे जा रही है, इस प्रकार से। तो यानी आयताकार जो है वो संरचना बनाती है। मतलब जैसे सड़क ये जा रही है तो इसके चारों ओर जो है वो नजदीक मकान बने होंगे, इधर भी मकान है, इधर भी मकान है, इधर भी मकान है, ठीक है, मकान मकान, इस तरीके से। तो यानी एक आयताकार प्रतिरूप बनता है। किस प्रकार का प्रतिरूप? आयताकार प्रतिरूप। समझ गए? परिभाषा याद कर लेना, परिभाषा ये है, इस प्रकार से लिखना आपको अगर पूछा जाए कि आयताकार प्रतिरूप किसे कहते हैं, तो ऐसा प्रतिरूप समतल क्षेत्रों अथवा चौड़ी अंतरा पर्वत घाटियों में पाया जाता है। इसमें सड़कें आयताकार होती हैं तथा समकोण पर काटती है। अब समकोण पर काट रही है, बिल्कुल आपको देखो, आपको पता है दोस्तों, ये देखो नब्बे डिग्री का कोण बना रही है, समकोण पर काट रही है, देखो ये, ठीक है, समकोण पर काटती है। उसी प्रकार एक हमने क्या देखा था, ताराकार प्रतिरूप। जैसे कई मार्ग आकर, जब कई मार्ग आकर एक स्थान पर मिलते हैं, ठीक है, इधर से भी मार्ग आ रहा है, ठीक है, इधर से भी मार्ग आ रहा है, और इस प्रकार से, इस प्रकार से जो है ये एक स्थान पर मिल जाता है। इस तरीके से एक संरचना बनती है, आप देख सकते हो, ठीक है। जब एक मार्ग पर मिलते तो वो ताराकार प्रतिरूप, यानी इस प्रकार का हम कह सकते हैं ताराकार प्रतिरूप का अगर चित्र आपको पूछे डायग्राम बनाने के लिए, तो देखो इस प्रकार से जो है वो, इस प्रकार से जो बस्ती है वो मिलती है, ठीक है। यह ये होता है ताराकार प्रतिरूप। उसी का एक आगे देखो ये वर्ताकार प्रतिरूप दे रखा है, वर्ताकार प्रतिरूप। तो वर्ताकार प्रतिरूप को आप किस प्रकार दर्शाएंगे? वर्ताकार प्रतिरूप में ध्यान रखना कि जैसे वर्त के आकार, इस प्रकार से गोला, ठीक है, इसके चारों ओर मकान बने होंगे, तो ऐसी संरचना को क्या कहेंगे, वर्ताकार प्रतिरूप कहेंगे। इस प्रकार के गांव, झीलों एवं तालाबों आदि के चारों ओर बस्तियां बस जाती हैं, विकसित होती हैं। कहने का मतलब ये है कि भाई जैसे पुष्कर झील, अब आप पुष्कर झील देखेंगे तो पुष्कर झील जो है वो एक वर्ताकार प्रतिरूप है। जैसे पुष्कर इस प्रकार पुष्कर झील है तो उसके चारों ओर जो आप देखेंगे तो मकान ही मकान बने हुए हैं, ठीक है। तो जिसके चारों ओर जो है प्रमुख देखो गांव के दो, चाहे झील के दो, चाहे तालाब आदि आदि के चारों ओर जो है बस्तियां बस जाने से कौन सी बस्तियां विकसित होती है, तो वो बस्ती होती है वर्ताकार प्रतिरूप। ये भी आपको ध्यान रखना है। चलो अब देखते हैं आगे, आगे दे रखे आपके सामने कौन सा, टी वाई आकार की बस्ती, टी या वाई आकार की बस्ती। टी आकार बस्तियां जो है वो सड़क के तिरछे तिरछे पर विकसित होती है, हाँ मतलब तिरछे छोर पर विकसित होती है, जबकि वाई बस्तियां जो है ये क्रॉस, सॉरी क्रॉस क्रॉस यहाँ पर क्रॉस लिख रखा है, ठीक है, क्रॉस आकार आकार बस्तियां चारों पर प्रारंभ होती है, जहां से चारों दिशाओं में बसाव होने लगता है, ठीक है। तो टी या वाई आकार की बस्तियों की यदि बात की जाए, जैसे इस प्रकार से निकल रही है कोई बस्ती, ठीक है, जैसे अभी मैं बात करूँ आपके सामने, जैसे एक बस्ती ये निकल रही ऐसे, ठीक है, और एक बस्ती इधर आ गई, तो ये किस प्रकार की बस्ती का निर्माण, टी आकार की बस्ती, एक सड़क ये जा रही है और एक ऊपर इस प्रकार जा रही है, तो इनके किनारे जो बस्तियां विकसित होगी वो कौन सी होगी, टी आकार की बस्तियां इधर, ठीक है, इधर ये ऐसी टी आकार की बस्तियां। और अभी वाई आकार की बस्ती भी दे रही कि नहीं विकसित होती है, जबकि जबकि वाई बस्तियां ये क्रॉस आकार बस्तियां चौराहों पर प्रारंभ होती हैं, चौराहों पर प्रारंभ होती है, ठीक है, चौराहों पर प्रारंभ होती है, इनकी जैसे इस प्रकार संरचना बनती है, इस तरीके से, इस तरीके से जो संरचना बनती है, ठीक है, क्रॉस क्रॉस होता है एक तरीके से, इस तरीके से, ठीक है, क्रॉस। तो इस प्रकार एक वाई वाई आकार की संरचना ही बन रही है, आप देखेंगे तो यहाँ पर देखो, अभी बात करें जैसे मान लो एक बस्ती इधर जा रही है, ठीक है, और एक बस्ती आई और इधर जाने लग गई इधर, तो ये एक तरीके से वाई आकार की संरचना नहीं बन रही है, देखो ये ये वाई हो गया, ऊपर से देखो चाहे नीचे से, क्रॉस क्रॉस होता है, ठीक है। ऐसी बस्तियां जो चौराहों पर प्रारंभ होती हैं, जहाँ से चारों दिशाओं में बसाव होने लगता है, तो ये टी और वाई आकार की बस्तियां, वैसे ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं, इन दोनों पूछी नहीं जाती है, बस आपको एक तो ध्यान रखना ताराकार प्रतिरूप, एक वर्ताकार प्रतिरूप और एक आयताकार प्रतिरूप, ये प्रश्न पूछे जाते हैं। देखो दोहरा प्रतिरूप, दोहरा प्रतिरूप की बात करें, नदी पुल के दोनों तरफ इनका विस्तार होता है, ठीक है, नदी पुल के दोनों तरफ इनका क्या होता है, विस्तार होता है, तो दोनों ये भी याद रखें दोहरा प्रतिरूप इंपॉर्टेंट मैंने आपको बता दिया, ताराकार, वर्ताकार और आयताकार, ये तीनों ही पूछी जाएगी। चलो अब आगे, ये है आपके सामने त्रिभुजाकार बस्ती, ठीक है, त्रिभुजाकार बस्ती, ये कौन सी बस्ती है, त्रिभुजाकार बस्ती। इसमें आप देखेंगे तो देखो इस प्रकार से कोई रास्ता जा रहा है, एक इधर जा रहा है, एक इधर जा रहा है, ठीक है, एक इधर जा रहा है ऊपर, एक इधर जा रहा है और एक नीचे, इस तरीके से। तो इस प्रकार की जो बस्ती है बीच में देखेंगे तो घर घर ही घर है, तो ये त्रिभुजाकार बस्ती हो गई। अरे बस्ती में क्या होता है, अरे बस्ती में देखो एक इधर ये रास्ता जा रहा है, एक इधर जा रहा है और इनके चारों ओर बस जाना, ये होती है आर्य बस्ती, ठीक है। अब नियोजित बस्तियों के उदाहरण बताओ, नियोजित बस्ती तो देखो एक तरह चंडीगढ़, चंडीगढ़ जो भारत और चंडीगढ़ हो गया आपके, कैनबरा हो गया, ठीक है, अदीस अबाबा हो गया इथियोपिया के अंदर, तो ये याद रखें, ठीक है। ये प्रमुख आपके सामने नियोजित बस्तियां हैं। पूछेगा कि कौन कौन सी बस्तियां नियोजित बस्तियां हैं, तो कैनबरा, ठीक है, कैनबरा ऑस्ट्रेलिया के अंदर, चंडीगढ़ आपके भारत, और एक आपको याद रखना जो कि आपके हैं अदीस अबाबा जो कि इथियोपिया के अंदर, ठीक है। चलो आगे देखिएगा, ये प्रमुख आपके सामने मैंने डायरेक्ट लिख दिया ग्रामीण बस्तियों की प्रमुख समस्याएं। और ग्रामीण बस्तियों की समस्याओं में देखो ये प्रमुख आप इस प्रकार से लिख सकते हैं कि ग्रामीण में देखो पेयजल की समस्या प्रमुख, जैसे पानी की प्रमुख समस्या रहती है, ठीक है, पीने योग्य पानी की बड़ी समस्या है।
दूसरा, इसमें जैसे प्रमुख हैजा, पीलिया जैसी बीमारियां भी, ठीक है, ये प्रमुख ग्रामीण बस्तियों की समस्या है। प्रमुख साफ सफाई न रखने से ऐसी बीमारियां फैल जाती है, हैजा, पीलिया, ठीक है। प्रमुख सिंचाई की कम सुविधा, सिंचाई की कम सुविधा, पानी की कमी कारण सिंचाई की कम सुविधा, शौचालय की समस्या, ठीक है, शौचालय की समस्या, कूड़ा घर की समस्या, निम्न स्वास्थ्य सेवाएं। तो इस प्रकार आप मन से भी लिख सकते हैं भाई ग्रामीण बस्तियों की क्या क्या समस्याएं हैं। तो ग्रामीण बस्तियों में क्या है, जैसे शिक्षा का अभाव है, ठीक है, स्वास्थ्य सेवाओं का अभाव है, आप अपने मन से इसमें लिख सकते हो, ठीक है, ग्रामीण बस्ती की समस्याओं में। उसी प्रकार देखो प्रमुख नगरीय बस्तियां। अब जो नगरीय बस्तियां हैं, देखो इसको देखो आप नगरीय बस्तियों को, जिसमें देखो जनसंख्या का आकार, अगर, अगर जनसंख्या के आकार की यदि बात करें जनसंख्या नगरीय बस्तियों में, तो देखो नगरीय क्षेत्र की श्रेणी के लिए जनसंख्या के आकार की निचली सीमा कोल, कोलंबिया में 1500 और अर्जेंटीना में, पुर्तगाल में 2000, ये यूएसए एंड अमेरिका में ढाई ढाई हज़ार तक, भारत में 5000 एवं जापान में तीस हजार व्यक्ति हैं। तो इस प्रकार से ये नगरीय वस्तु की प्रमुख जनसंख्या है जो यहाँ पर बता रखा है। और प्रमुख जैसे बात करें तो इनका जो व्यवसाय है वो क्या है, जिन क्षेत्रों में ज़्यादातर लोग द्वितीयक तथा तृतीयक क्रियाओं से जुड़े होते हैं, ठीक है, तो इन क्षेत्रों में जो है प्रमुख नगरीय जो जनसंख्या होती है, नगरीय क्षेत्र की जो बस्तियाँ होती हैं, वो ज़्यादातर देखने को मिलेगी, वो आपको द्वितीय और तृतीय क्रियाओं में जो है वो संलग्न होते हैं, ठीक है। प्रमुख जैसे ये व्यापार इस आदि कार्य करते हैं, तो ये नगरीय बस्तियाँ होती हैं। आकार के आकार पर बस्तियाँ जैसे बात की जाए तो सबसे पहले शहर दे रखा है, शहर शहर दे रखा है, फिर नगर है, फिर महानगर है। तो नगर की बात करें तो ये अग्रणी नगर होते हैं, ठीक है। शहरी नगरों से बड़े होते हैं, शहरी नगरों से बड़े होते हैं। शहरों में जो जनसंख्या होती है उसकी तुलना में जो है नगरों में ज़्यादा होती है। और यातायात के केंद्र होते हैं, जो बड़े बड़े जो शहर होते हैं ये यातायात के केंद्र होते हैं। प्रशासकीय कार्यालय यहाँ पर वो मौजूद हैं। जब इनकी संख्या, मतलब जो शहरों की जनसंख्या है दस लाख से जब अधिक हो जाती है तब वे जो है मिलियन सिटी क्या कहा जाता है। तो प्रश्न पूछा जाता है कि आखिर नगर किसे कहते हैं। जब एक लाख प्लस जनसंख्या हो जाती है तो वो कहलाता है नगर, वो क्या कहलाता है नगर। जब दस लाख प्लस जनसंख्या हो जाती है तो वो क्या कहलाता है महानगर, जिसे हम मिलियन सिटी भी कह सकते हैं, ठीक है, मिलियन सिटी। तो मिलियन सिटी किसे कहते हैं, जब दस लाख से अधिक जनसंख्या हो जाती है, ठीक है। और जब पचास लाख अधिक जनसंख्या हो जाती है तो वो मेगा नगर, मेगा नगर कहलाता है, महानगर, ठीक है। तो ये याद रखें। और नगर की बात करें तो एक लाख जनसंख्या होती है वो नगर है। अब देखो दूसरा पॉइंट इसमें दे रखा है, दूसरा है आपके सामने प्रमुख सनगर, सनगर, सनगर ये प्रमुख कुछ प्रकार है जनसंख्या के आधार पर नगरों के, जिसमें देखो यहाँ पर सनगर दे रखा है। सनगर, सनगर की बात करें, सनगर ये विशाल विकसित नगरीय क्षेत्र होते हैं। सनगर विशाल जो है विकसित नगरीय क्षेत्र होते हैं और ये शहरों के मिलने से बनता है ये सन्नगर। बड़े बड़े शहरों के आपस में मिलने से सन्नगर का निर्माण होता है ये। और उदाहरण के तौर पर बात करें लंदन हो गया, मैनचेस्टर हो गया, शिकागो हो गया, टोक्यो हो गया, तो पूछा जाए सन्नगर किसे कहते हैं तो आप लिख सकते हैं कि विशाल विकसित नगरीय क्षेत्र होते हैं ये और ये शहरों के मिलने से बनते हैं। ठीक है, बड़े बड़े शहरों के मिलने से किसका निर्माण होता है? सन्नगर का निर्माण होता है। पूछे उदाहरण तो लंदन करना है, ठीक है, शिकागो कर देना, मैनचेस्टर, टोक्यो। विश्व नगरी, अगला चौथा प्रकार है विश्व नगरी। ये यूनानी शब्द है, विश्व नगरी जो है वो यूनानी शब्द है। कैसा शब्द है ये विश्व नगरी? ये यूनानी शब्द है। और ये जो है किस सबसे बना है? तो ये मेगापोलिस सबसे बना है। विश्व नगरी जो है ये यूनानी शब्द है और ये मेगापोलिस सबसे बड़ा है, जिसका अर्थ जो होता है वो होता है विशाल नगर। इसका प्रयोग उन्नीस सौ सत्तावन में जीन गोटमैन ने किया था और ये सनगर के मिलने से बनता है। ठीक है, ये जो आपके विश्व नगरी हैं, ठीक है, ये सनगर के मिलने से बनता है, याद रखें। और इसकी जो इसका प्रयोग जो है वो उन्नीस सौ सत्तावन में जीन गोटमैन ने किया था। ठीक है, और आगे बात करें तो आगे है आपके सामने मिलियन सिटी। विश्व में देखो, विश्व में विश्व में मिलियन सिटी की संख्या पहले की अपेक्षा जो है वो निरंतर बढ़ रही है। लंदन, लंदन में देखो आप, लंदन पहली मिलियन सिटी थी और उन्नीस सौ पचहत्तर में इनकी संख्या जो है वो कितनी थी? 160 थी, जो बढ़कर 2005 में देखो आप देखो 438 हो गई। तो लगातार जो है मिलियन सिटी की संख्या बढ़ रही है। 10 लाख से अधिक जनसंख्या होती है तो वो क्या कहलाता है? मिलियन सिटी कहलाता है। और पूछे कि जो है पहली मिलियन सिटी तो वो लंदन है। ठीक है, अब कुछ देखते हैं नगरीय बस्तियां की समस्या है। आखिर क्या है नगरीय बस्तियों की प्रमुख समस्या है? जैसे आर्थिक समस्या है, सामाजिक सांस्कृतिक समस्याएं हैं और पर्यावरण संबंधी समस्याएं हैं। तो ये प्रमुख तीन समस्याएं हैं, अब इनको बारे में देखते हैं। सबसे पहले है आपके सामने आर्थिक समस्या। देखो नगरीय बस्तियों की क्या प्रमुख आर्थिक समस्या है, ये देखो आर्थिक समस्या। आर्थिक समस्या की बात करें तो विश्व के विकासशील देशों के ग्रामीण व छोटे नगरीय क्षेत्रों में रोजगार के घटते अवसरों के कारण जनसंख्या नगरों की ओर पलायन करती है। ठीक है, यानी गांवों को छोड़कर जो है वो नगरों में जाकर बस जाते हैं लोग, जिससे एक कुशल एवं अर्धकुशल श्रमिकों की संख्या में अत्यधिक जो है वो वृद्धि कर देती है। तो ये प्रमुख आपके सामने हुई आर्थिक समस्या। दूसरा है सामाजिक सांस्कृतिक समस्या। सामाजिक सांस्कृतिक समस्या में देखो, सामाजिक सांस्कृतिक समस्या ये जो है विकासशील देशों के शहर विभिन्न प्रकार की सामाजिक बुराइयों से ग्रस्त हैं। उपलब्ध स्वास्थ्य एवं शिक्षा संबंधी सुविधाएं गरीब नगरवासियों की पहुंच से बाहर रहती हैं। बेरोजगारी की समस्याओं के कारण अर्थात बेरोजगारी एवं शिक्षा की कमी के कारण अपराध अधिक होते हैं। तो ये है अपनी सामाजिक एवं सांस्कृतिक समस्या। नेक्स्ट देखो अगला है, आगे है आपके सामने पर्यावरण संबंधी समस्या। अब नगरीय बस्ती की पर्यावरण संबंधी क्या समस्या है? देखो गांवों से लोग जब रोजगार की तलाश में शहरों में जाते हैं तो पर्यावरण संबंधी प्रमुख समस्याएं आती हैं। विकासशील देशों के अनेक नगरों में पीने योग्य पानी, पानी की न्यूनतम आवश्यकता की पूर्ति तथा घरेलू और औद्योगिक उपयोग के लिए जल की उपलब्धता सुनिश्चित करना अत्यधिक कठिन है। तो क्या हुआ प्यारे मित्रों, पर्यावरण संबंधी समस्या जो है वो हमें नगरों में किस प्रकार देखने को मिली। रोजगार की तलाश में जो गाँवों की जनसंख्या वो शहरों में यानी नगरों में जाकर बस जाती है, तो वहां पर देखिएगा प्रमुख जो समस्या उत्पन्न होती है वो जल को लेकर होती है, यानी प्रदूषण फैलने लग जाता है। जो उद्योग धंधो है वहां से निकलने वाला धुआं, ठीक है, इनसे जो है प्रदूषण होने लगा है। तो ये आप लिख सकते हैं प्रमुख पर्यावरण संबंधी समस्याओं में, और इसी के साथ ये हमारा चैप्टर जो है वो कंप्लीट होता है, ठीक है। तो ये था अपना वीडियो कंप्लीट, आपने वॉच किया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब करें। मिलेंगे वापस आपको नेक्स्ट वीडियो में। भारत रोग और अर्थव्यवस्था उस उस बुक को स्टार्ट करते हैं। ओके, जय हिंद, जय भारत।